है अगर आज अगर आज अगर आज और आज की रेकने ओश शिरू करते हैं कल की टेक नूस पर हमने और पॉर्टी थाउजन लाइक्स अच्छिफ्ट किया है बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग इतना प्यार देते आज भी दोस्तों आप से शेर करना चाहता हूँ मेरी बिल्डिंग में एट फ्लोर पर आटवे माले पर कोविट नाइटीन पॉजिटिफ केसा है जी हां सोसाइटी लॉक्त हो गई सब्सील्ड हो गया है बिल्डिंग वगरा सब्बंध पहले तो मैं बाहर निकलता था सोसाइटी में ज्याद टेंशन हो रही है अब क्या है कि ऐसा सील्ड हो गया कि शायद दो तीन दिन तक में बाहर की कोई चीज आ नहीं पाईगी तो जो जो घर में चीज़े हैं अब मुझे उनी से अपना काम चलाना पड़ेगा एंवेस कल मैं आप से सवाल पूछा था पोको एफटू के लिए क् 60,000 लोगों ने वोट डाला उसमें से 57% लोग बोलते हैं नहीं हम ठाक चुके हैं जी हाँ और बाकी के लोग ने भी भारी तादात में कहा हैं कि हाँ हाँ हम अभी इंतिजार करें आज का सवाल दोस्तों ये है कि OnePlus 8 अल्रड़ी आ चुका है जो 41,000 999 से स्टार्ट होता है औ 10 या OnePlus 8 किसको आप चूज करते हैं आप जरू से बहुत डाल के बतारा गर्मा गर्म टेकनियों से बहुत इंटरेशन टेकनियों से फड़ावट से आज की रेकनियोस शुरू करते हैं तो वेले कबर की बात करते हैं यहां पर WhatsApp से WhatsApp का जो ग्रूप कॉल है वीडियो कॉल I mean उस को बढ़ा कर 8 कर दिये जी आप 8 लोग एक साथ WhatsApp पर वीडियो कॉल कर सकते हैं ग्रूप में वैसे यह फिलाल के लिए बीटा में 2.20133 Android के अंदर है और 2.205025 iOS के अंदर है बहुत ही जल्दी यह स्टेबल हो जाएगा फिलाल के लिए बीटा में इसकी टेस्टिंग चल रही और जो चाहे वो कर सकते हैं तो यहांब दोस्तो एपल की तरफ से बहुत हैं इंट्रिस्टिंग ख़बर आ रही है और पहली बार दोस्तो आइफोन 12 सीरीज की कुछ स्पेक्स से यहां पर निकल कर आईए और इस बार दोस्तो चार आइफोन जो वो लांच होंगे ऐसा लव पर भी टो ओविसिंगे इसके बारे में थो आप पता ही यह साथ में आपको सब में 5G का सपोर्ट मिलेगा एक किड्नी गई उसके बाद आपको 120 हर्ट्स वाले डिस्पे मिलेगा यूस्बी टाइप-C वोट होगा दो किड्नी गई और साथ रिवर्स वार्लेस चार्जिंग काफी सपोर्ट मिलेगा यह तो गई मतलब हादोस ममी डेडी भाई वें किड़नी गई तो यह स्पेक्स यहाँ पर निकल कर आई जो बहुत ही प्रॉमिसिंग लग रही है जो लव टू ड्रीम है दोस्तों यह जो ट्विट करते हैं पहले भी उन्होंने किया था आइफोन एसी से रिगारिंग एपल के आइपड से रिगारिंग वो सब कुछ सही निकली थी तो इस बार उन्हेंने बहुत सारे अपकभी प्रॉडक्स बताए जो एपल की आनवाले जिसमें आइफोन ट्वेल लाइट का भी उन्होंने जिकर किया है जी हाँ तो यह जो चार आइफोन स स्पेक्स के साथ में और वो शायद 50-60,000 की आसपास आपको देखने को मिल सकता है ऐसी भी लीक्स यहाँ पर आ रही है तो अगर ऐसा होता है तो क्या आप सैमसंग और वन्पोस को स्किप करके आइफोन 12 लाइट लेंगे आप कमेंट करके बता सकते हैं तो यहाँ पर दोस् यहाँ पर करेंगे जब बंद करते हैं फोन को सामने का डिस्पेय होता है वह 6.2 इंच का होगा काफी बड़ा होगा और आप देखेंगे सिंगल सेल्फी भी आपको सामने दिखाई दे रही है और जब ओपन करते हैं तो 7.6 इंच का होगा इसमें भी देखेंगे जो बहुत बहुत ही कम है और यहाँ पर भी आपको अंदर की तरफ एक कैमरा जो दिखाई दे रहा है और शायद जो फोन का पीछे का साइड होगा उसमें शायद आपको तीन या चार कैमरे अलग से देखने को मिल सकते हैं तो इस बार जो उन्हें ने डिजाइन लाई है Samsung Galaxy Fold 2 की वो द स्मार्टफोन के अंदर मतलब फुटर में दोस्तो ऐसा फोन मिलेगा जिसमें 600 मेगापिक्सल वाला कैमरा होगा Samsung की तरफ से मतलब human eye का maximum megapixels होता है हमारी जो आखों की शमता है ना दोस्तों वो 576 megapixels है यह 600 megapixel वाला camera लेकि आएगा Samsung ने अभी सही बोल दिया है अब यह पता नहीं को आएगा लेकिन दोस्तों imagine 600 megapixel camera आपके smartphone में कमाल हो गया है तो यहां पर दोस्तों PUBG mobile की तरफ से खावर आ रही है और 24 April को 0.18.0 वाला नया update आएगा और यह around 2GB से ज्यादा इसकी file size होगी लेकिन Officially PUBG ने इसको confirm नहीं किया है यह सिफ लीक हुआ है according to force bytes हमें सारी details पता चल रही है लेकिन इसके पहले भी काफिस सारी ऐसे चीज़े लीक हुई थी जो बाद में officially confirmed हो गई थी वैसे अलग-अलग जो maps उसमें अलग-अलग features वो लोग add करेगे शुरुबात करते है मिरामर maps से तो इसमें आपको एक नया update मिलेगा जो racing ramp करके कुछ है वो लोग उसमें add करेगे एक water city एक अलग इलाका है वो भी उसमें वो लोग add करेगे I think शयद इस zone के आपको बाहर रहना पड़ेगा map के अंदर ये actually में PUBG की पीसी वाला version उसमें available है लेकिन अभी ये mobile में भी आ रहा है और साथ में jungle adventure guide mode आ रहा है ये sand hawk map के अंदर आपको मिल सकता है इसके बार मैं अभी फिलाल के लिए कोई जान करें ये अलग-अलग map में अलग-अलग नए features add करें PUBG का जो mobile 0.18.0 आएगा इसमें आपको मिल सकता है जो 24 April को आ रहा है ऐसी हाँ पर leaks आ रहे है लेकिन सबसे interesting बात ये होड़ी दोस्तों क एक बहुत एक creative step लिया है PUBG का इस्तेमाल करके लोगों को alert करने के लिए जिया है फॉर example अभी आपको तो बताईए हम सभी लोगों को घर में रहना है तो PUBG में जैसी कि दोस्तों red zone आता है तो हम क्या करते हैं हम कोई एक ऐसा इलाका डूनते हैं जहां पर हम जाते हैं चुपत जिससे लोगों को creative तरीके से पता चले कि यह चीज़ कितनी serious है और घर में रहके हमें अपने आपको protect करना है तो यह message आप लोगों के लिए भी दोस्तों घर में रहिए और safe रहिए तो यहाप दोस्तों Xiaomi की दरफ से आज काफी सारे खबरे आ रही है और MIUI 12 officially इसकी launch date आ चु जिसके बार में शाओमिश कानेस पर tweet करके बताया कि इस बार आपको pixel level dark mode मिलेगा मतलब एकदम true type आपको dark mode मिलेगा dark mode version 2 होगा जो एकदम accurate तरीक से आपकी phone को dark mode theme देगा या वगएरा वगएरा की चीज़ करेगा उसके लाबा जो text के जो weight होते है आप उसको भी हाँ पर change क सकते हैं वगएरा वगएरा मतलब काफे सारे improved features के साथ में MIUI 12 आपको मिल सकता है लेकिन उसे दिन दोस्तों MI 10 Lite 5G जो यॉरोप में launch हुआ था around 30,000 में वो चायना में जा रहा है MI 10 Lite Youth Edition बनके कुछ वैसी नाम होगा और वो पहला phone होगा जिसमें MIUI 12 जो देखने को मिल सकता है जो MI 10 Lite Youth Edition होगा इसमें पीछे quad camera है 50x zoom का भी support होगा ऐसा भी बताया देखने और यह शायद दोस्तों इंडिया में कोई अलग नाम से phone बनके आ सकता है वैसे इन सारे Xiaomi की खबरों के बारे में आपका क्या खैल है आप comment करके बता सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों Oppo की तरफ स पर tweet किया था अब यह किस तरीकी के phone होगे कौन सी price segment में आ रहे है क्या कर रहे है क्या स्पेक्स होगा उसके बारे में कुछ नहीं बता है लेकिन Oppo भी नए series के smart phones लेकिया रहे है M, N, U शायद Oppo के M, U और N series वाले phones हमें पहले तो कभी दीखे नहीं थे जो नए है जो Redmi की तरफ से बहुत ही interesting खबर आ रही है, आज की सबसे बड़ी खबर यही है दोस्तो, बताया जारे कि Redmi K30 का successor Redmi K40 चाइना में बहुत ही जल्दी launch हो सकता है, जिहां, imagine दोस्तो Redmi K30 अभी आया था, जारा टाइम नहीं हुआ है, जो इंडिया में Poco X2 बन के आया है, अब सारे इतना Redmi के phones की, जिसमें MediaTek का processor हो सकता था, बताया जा रहा था, 800 वाला MediaTek का, MediaTek का 1000 वाला, तो I think Redmi K40 जो series है की, इन में इस बार MediaTek का आपको processor मिल सकता है, जो आपको 5G का support देगा, जिहां, और इतना है यह Redmi K30 का जो 6128 वाला जो वेरेंट एना चाइना में उस बार प्राइस कट हो गई है, जिहां, 1699 यॉन का था, अब वो 1599 यॉन हो गया, इसका मतब शायद से दोस्तो, Redmi K40 बहुत ही जल्दी आ सकता है, यह प्राइस कट भी उसका एक सबूत है, अब देखते दोस्तो, Redmi K40 वाला काई में यह चीज़ सही है, गलत है, यह तो सिर्फ लीक ह आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, क्या को बता है कि दोस्तो, Auto Chrome Lumiere 1904 के अंदर यह एक ऐसा प्रोसेस था, जो कलर फोटोग्राफी के लिए इस्तेमाल किया गया था, जिहां, 1904 से यह शुरू हो गया था, और इसको लाने वाले थे Lumiere Brothers, जिहां, तो आज की निदूस दे आपको आज की निदूस पसंद आएगी, पसंद आएगे तो लाइक करना, नीचे वाला वीडियो ज़रू से देखना, आपकी बैटरी लाइफ आप बचा सकते हैं उसको देखके, और नए है तो सब्सक्राइब के लेना, मिलते हैं आप से लिए लिए में में आपके सार्ट विए खिलिएर झाल आपके लाइब आपके स्मालएगे